Assalamualaikum everyone, welcome back to the new video. तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। माशाल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो फ्रेंड्स, आज है मेरी बेटी का बर्थडे। तो मेरी बेटी है ना माशाल्लाह से छः साल की हो गई है। वही मैं सेलिब्रेट कर रही हूँ और कैसे सेलिब्रेट कर रही हूँ वो आपको मैं बताऊँगी। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं ना आपको बता दूँ, ये जो मैं आज खाना बना रही हूँ ना, तो ये मैं खाना Garibon Me Batuungi। तो ये ज़्यादा क्वांटिटी में मुझे बनाना है क्योंकि अभी बच्चों के स्कूल स्टार्ट हुए हुए हैं और एग्ज़ाम्स भी चल रहे हैं और क्लास टेस्ट चल रहे हैं, तो इसलिए हम लोग कहीं जा नहीं सकते, कुछ कर नहीं सकते। तो माशाल्लाह से खाना वगैरह तो मैं हमेशा से ही बांटती हूँ, मगर बर्थडे वगैरह पे ख़ास तौर पर बांटती हूँ। तो वही आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। तो मैं जो खाना बना रही हूँ, तो आज मैं बना रही हूँ Muradabadi Pulao। उसके लिए सारा सामान मैं जमा कर रही हूँ। तो ये मैंने अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची, गरम मसाले, तेज़ पत्ता, ये सब कुछ ले लिया था जो जो मसालों में लगता है। तो आज मैं बना रही हूँ पौने दो किलो करीब चिकन का बना रही हूँ मैं। और जितना मसाला ये पौने दो किलो चिकन में लगेगा, मैंने उतना सब कुछ ले लिया है। ये गरम मसाला, अदरक, लहसुन, ये सबको है ना अभी हमें पीस लेना है अच्छी तरीके से, क्योंकि ये जो Pulao होता है ना सबको पसंद आता है और बहुत जल्दी बन भी जाता है। और ये Pulao ना मेरी बेटी को भी बहुत ज़्यादा पसंद है। वो हमेशा मम्मा Pulao बनाओ, मम्मा Pulao बनाओ। तो मैंने सोचा कि ना Pulao बनाकर ही बांटना ठीक रहेगा। तो ये सारे मसालों में ना मैं दो से तीन चम्मच भर के सौंफ डालूँगी। सौंफ डालने से ना अच्छा टेस्ट आता है, खुशबू भी अच्छी आती है और फ्लेवर बढ़ जाता है। Pulao है, बिरयानी है, इन सब चीज़ में। तो इन सब का है ना मैंने पीस लिया था मसाले को। तो अब इनको मैं साइड में रख दूँगी, क्योंकि है ना सुबह सुबह जब मैंने ड्रेस वगैरह चेंज कर लिया था तो उसके थोड़ी देर बाद ही पानी आ गया, तो मुझे है ना ड्रेस चेंज करना पड़ा। तो ये चिकन मैंने भिगा के रख दिया था, तो ये सॉफ्ट नहीं हुआ है पूरी तरीके से। तो जल्दबाजी का काम था, एक तरफ पानी भी भर रही थी मैं, एक तरफ ये भी सब कर रही थी, क्योंकि टाइम से पहले मुझे ये सब कुछ रेडी करना था। तो ये चिकन मैंने अच्छे से धो लिया है, अच्छे से साफ़ कर लिया है, तीन से चार पानी में अच्छे से खूब साफ़ किया है। और इसमें मैं ये कटोरी भर के डाल रही हूँ दही। ये बाउल में आपको कम दिख रहा होगा, मगर माशाल्लाह जब पतीले में ये गया ना चिकन, तो पूरा पतीला ना भर गया था। तो ये है तेज़ पत्ते, ये तीन से चार तेज़ पत्ते डाले हैं मैंने। और इसमें मैं डाल रही धनिया की बुकी, गरम मसाला और ये एवरेस्ट का चिकन मसाला है। और ये है नमक, टेस्ट के हिसाब से नमक डालना है। गरम मसाला मैंने कम ही डाला है, क्योंकि जब मैंने मसाला पीसा था तो उसमें गरम मसाला भी पीस लिया था, उसमें जायफल, जावित्री सब कुछ डाला था मैंने, काली मिरी, लौंग। और ये अब मसाला डाल रही हूँ जो मैंने मसाला पीसा है।
ये मसाला है ना सारा डाल लूँगी इसमें, मैंने सारा चम्मच से भी निकाल लिया था। और अब इसमें मेन चीज़ मैं डाल रही हूँ, ये है मिर्ची का अचार। ये मिर्ची का अचार जो होता है ना, इसमें डाल लेने से ना ये Pulao का टेस्ट इतना ज़बरदस्त हो जाता है, एकदम यमी बन जाता है ये मिर्ची का अचार डालने से। और मुरादाबादी जो Pulao होता है ना, उसमें तो ये मिर्ची का अचार डलता ही डलता है, तो डालना चाहिए, टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और कुछ कुछ लोग बिरयानी में भी ये अचार डालते हैं। और ये जो जार में मसाला लगा हुआ था उसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाला है और वो जो मसाला था इसमें डाल लिया है। अभी मैं ये प्लास्टिक के ग्लव्स पहन रही हूँ क्योंकि है ना मैरिनेट करना है और दूसरे भी काम करने थे ना मुझे साइड में, तो इसीलिए मैंने सोचा कि जल्दी जल्दी से रेडी कर लेती हूँ। तो बस इसको है ना अभी अच्छे से मिक्स करना है, हमें खूब अच्छे से मिक्स करना है, अच्छी तरीके से मिला लेना है। तो ये अच्छे से मैं मिला रही थी सब कुछ। तो मैंने है ना टमाटर इसमें डालना भूल गई थी, तो मैं एक ही बड़े साइज़ का टमाटर इसमें डाल लूँगी क्योंकि अभी मार्केट में है ना बड़े बड़े साइज़ के टमाटर आ रहे हैं, छोटे जो आ रहे हैं वो थोड़े से ख़राब से हो रहे हैं, तो इसलिए मैं वो वाले नहीं ले रही हूँ। तो ये बड़े साइज़ का एक अक्खा मैंने टमाटर इसमें डाल लिया है। अब इसको है ना हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, खूब अच्छे से मिला लेना है। आप एक से डेढ़ घंटा भी इसको मैरिनेट करके साइड में रख सकते हैं। तो मैंने इसको ज़्यादा देर ही रखा था मैरिनेट करके कि ज़रा अच्छा सा टेस्ट आ जाए। तो अब ये मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया और साइड में ढककर रख दिया है। और ये मैंने चावल लिए हैं, ये चावल मैंने डेढ़ किलो चावल लिए हैं, चिकन से थोड़ा सा कम है ये चावल। और ये चावलों को थोड़ा मैं साफ़ कर रही हूँ, तो इसको है ना साइड में मैंने रख दिया था। तो अब ये है ना मेरा पानी वगैरह सब कुछ भर गया था, मेरे सारे काम हो गए थे एक्स्ट्रा जितने काम होते हैं ना। तो बस अब मुझे है ना Pulao ही बनाना था, तो मैं वही रेडी करने के लिए आई हुई हूँ कि बस जल्दी से Pulao बनाऊँ, क्योंकि है ना बांटना भी होता है और कैसा होता है ना कि जल्दी जल्दी पैक करके भी मुझे भेजना था सब जगह, और इसीलिए मैं जल्दबाजी में लगी हुई थी। तो मेरे है ना सारे काम हो चुके थे माशाअल्लाह से, मैंने सारे अपने काम कर लिए थे, बस यही काम बाकी रह गया था। तो और है ना शाम की भी तैयारी करनी थी मुझे। तो ये अब मैंने पतीला चढ़ा दिया है चूल्हे पर। और ये मेरा जो पतीला है ना, ये सबसे बड़ा वाला पतीला है। मेरी अम्मी ने मुझे ये सबसे बड़ा वाला यही एक दिया था, इसके बाद और भी हैं मगर सबसे बड़ा वाला यही है मेरा पतीला। अब मैंने इसमें है ना दो से तीन वाटी भर के इसमें तेल डाला है। तेल मत वाटी मीन्स कटोरी भर के मैंने इसमें तेल डाला है, क्योंकि चावल भी ज़्यादा है, चिकन भी ज़्यादा है, तो इसलिए ना इसमें Pulao में तेल ज़्यादा ही लगेगा। और इसमें मैंने सारे गरम मसाले डाले हैं, क्योंकि जब हम तेल में फ्राई करते हैं ना मसाले तो उसका थोड़ा और अच्छा टेस्ट आ जाता है। तो ज़्यादा ज़्यादा गरम मसाले हो जा रहे थे, मैंने पीसा भी है, उसका पाउडर भी डाला है और ये तेल में भी फ्राई कर लिया है, तो थोड़ा और अच्छा टेस्ट आ जाएगा। और ये तीन बड़ी साइज़ की मैंने प्याज ली है, तो इसको बारीक चॉप कर लिया है। तो अब इसमें मैं ना ये नमक डाल के अच्छे से गला लूँगी, जिससे कि जल्दी से है ना बिरिस्ता इसका बन जाए, थोड़ा बिरिस्ता टाइप का हो जाए।
तो अब ये चिकन मैरिनेट भी हो चुका था अच्छी तरीके से और मैंने साइड में है ना चावल भी भिगा दिए थे। तो बस अब ये है ना बिरिस्ता रेडी होने की देरी थी मुझे कि बस जल्दी से ये थोड़ा सा कलर आ जाए चिकन पर और ये सारा, सॉरी प्याज पर, और ये सारा चिकन मैं इसमें डाल दूँ। तो ये मैरिनेट किया हुआ सारा चिकन मैंने इसमें डाल लिया था। ये बाउल को भी अच्छी तरीके से पूरा साफ़ कर लिया था, सारा मसाला इसमें से मैंने निकाल लिया था। तो बस अब इसको है ना अच्छे से चम्मच चलाना है, खूब अच्छे से चम्मच चलाना है और इसको है ना अच्छी तरीके से हमें गलाना भी है फ्राई करके। ये तेल में ऐसे डाल दो तो पहले ये फ्राई होता है। अब ये थोड़ा सा पानी इसमें मैंने डाल दिया है जिससे कि है ना मसाले जो लगे हैं वो जले नहीं, क्योंकि इसमें दही भी मैंने डाला है तो उसका भी पानी रिलीज़ होगा। तो अब ये थोड़ी देर बाद मैं चेक करने के लिए आई हूँ तो देखिए कितना सारा पानी हो गया इसमें, क्योंकि इसमें मैंने ज़्यादा पानी नहीं डाला था फिर भी इतना पानी हो गया। और चिकन का जो पानी होता है ना वो भी छूटता ही है। ऐसे है ना इसको मैंने बार बार चेक किया है जिससे कि ये जले नहीं। तो ये माशाल्लाह से प्रॉपर था ये। तो अब इसमें मैं है ना थोड़े बटाटे डाल लूँगी मैं। तो ये बटाटे ना हम लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद है। और ये चिकन पूरी तरीके से अभी पका नहीं था, पकने से पहले ही मैं बटाटे डाल लेती हूँ जिससे कि है ना बटाटे अच्छी तरीके से गल जाए, वरना तो कभी कभार ऐसा होता है ना कि हार्ड हो जाते हैं बटाटे, गलते नहीं हैं। और अभी जो आ रहे हैं ना बटाटे वो थोड़े ज़्यादा टाइम ले रहे हैं, कुकिंग टाइम ज़्यादा ले रहे हैं। तो ये बटाटे डाल के भी ना मैंने इसको भिगा दिया है, सॉरी ढक कर रख दिया है जिससे कि है ना बटाटे अच्छी तरीके से गल जाएँ। तो बस ये अब मैं थोड़ा सा पानी चढ़ाऊँगी पतीले में। ये पानी मैं ये Pulao के लिए ही चढ़ा रही हूँ क्योंकि Pulao में गर्म पानी डालें ना तो अच्छा टेस्ट आता है और जल्दी पक भी जाता है। तो इसलिए मैं ये साइड में पानी चढ़ा देती हूँ। गुनगुना पानी डालना होता है, ज़्यादा गर्म भी नहीं डालना होता है, बस गुनगुना होता है। तो वो डालने से ना अच्छा फ्लेवर आ जाता है। कहते हैं ऐसा कि है ना जो टेस्ट होता है ना रियल टेस्ट वो ख़त्म नहीं होता है। ठंडा पानी डाल लेंगे ना तो वो टेस्ट थोड़ा ख़त्म हो जाता है, गर्म पानी से नहीं होता है। अब ये मैंने डाल रही हूँ इसमें कोतमीर और चार से पाँच मिर्ची ली है, बीच में से स्लिट करके वो डाली है और कसूरी मेथी डाली है मैंने इसमें। तो बस अब इसको है ना अच्छी तरीके से चम्मच चलाना है। ये खूब अच्छी तरीके से भून चुका था, बहुत ही अच्छी तरीके से भून चुका था। तो अब ये मैंने चावल भी भिगा लिए थे, धोकर अच्छे से साफ़ करके ये सारे चावल मैं इसमें डाल लूँगी। तो अब ये सारे चावल मैंने इसमें डाल लिए हैं। तो ये थाले को थोड़ा सा अच्छे से क्लीन करके डाल लेना है सारे चावल। मैं जब ये चावल इसमें डाल रही ना तो थोड़ा मैं डर रही थी कि ये ना पतीला पूरा फुल ना हो जाए, मुझे पतीले चेंज ना करने पड़े, मगर अल्लाह के करम से ऐसा कुछ नहीं हुआ। और ये मैंने ना पानी जो लिया था ना साइड में जो गर्म किया था वो हिसाब से गर्म किया था, चावलों के हिसाब से, तो वो सारा पानी इसमें मैंने डाल लिया है। तो अब इसको अच्छे से चम्मच चलाना है। और मैंने नमक चेक किया तो नमक तो कम ही होगा जब मैंने सिर्फ चिकन में ही नमक डाला था, और ये चावल भी ज़्यादा है चिकन भी ज़्यादा है, तो नमक मैंने तीन से चार चम्मच भर के डाला था, तब जाके टेस्ट बराबर आया था। तो अब इसको है ना हमें अच्छे से चम्मच चला लेना है, खूब अच्छे से चम्मच चलाना है। अब इसको है ना मैं ढक के रख दूँगी। मैंने दस से पाँच मिनट बाद आके इसको चेक किया तो ये देखिए माशाल्लाह से अभी इसकी ये पोजीशन है। अभी ये पूरी तरीके से पका नहीं था, पानी था इसमें, ऊपर तरी आई हुई थी। तो ऐसा है ना, कुछ प्रॉब्लम नहीं हुआ मुझे Pulao को लेकर के कि पानी ज़्यादा हो गया है या फिर कम हो गया है। अल्लाह के करम से माशाल्लाह से सब ठीक था। तो अब ये मैं साइड में आई हूँ थोड़ा सा क्यूकम्बर वगैरह काटने के लिए। तो ये मैंने ना क्यूकम्बर काट लिए थे, अब मैं ये है ना साइड में मैंने रख दिया है। अब ये देखिए माशाल्लाह से मैं Pulao चेक करने के लिए आई हूँ। तो ये माशाल्लाह माशाल्लाह से मेरा Pulao बन कर के रेडी था। मैं ना इतना डर रही थी ना, क्योंकि ये है ना मुझे ना बांटना था, वो चाहे हम कहीं भी बांट रहे हो। जैसे हम मेहमान के आने पे थोड़ा डरते हैं ना कि मेहमान क्या बोलेंगे, कहीं कच्चा ना रह जाए, तो वैसे ही हम किसी को भी दे रहे हैं ना तो थोड़ा सा डर रहता ही है कि अच्छा बनना चाहिए, अच्छा बनना चाहिए, सामने वाला का दिल भी खुश हो जाए और कुछ ऐसी ख़राबी भी ना हो। तो अब ये मैंने चावल अलट पलट किए, उसमें कलर डाल दिया था। अब इसको मैंने रख दिया है ढककर। और ये मैं कचूमर बना रही हूँ मेरे और मेरे हस्बैंड के लिए, क्योंकि ये खाना हम लोग भी खाएंगे, ऐसा नहीं है कि सारा ये खाना Garibon Me ही जाएगा, इसमें से हम लोग भी खाएंगे। तो ये है ना मैंने हरी मिर्ची कट करके बीच में से स्लिट करके डाल ली है इसमें। मैं इस तरीका तरीके का कचूमर बनाती हूँ। कुछ लोग इसमें ककड़ी है, टमाटर है, सब कुछ डालते हैं, मगर मेरे हस्बैंड को नहीं पसंद है टमाटर वगैरह, तो इसलिए मैं ककड़ी है ना साइड में ऐसे ही स्लाइस करके रख लेती हूँ। अब इसमें मैंने डाल दी है दही। तो ये दही डाल के अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। बहुत ही इजी बनता है ये कचूमर। इसमें ककड़ी टमाटर डालते हैं ना तो वो और अच्छा टेस्ट आता है, मगर मेरे हस्बैंड को नहीं पसंद, तो अब मैं क्या करूँ, उनके लिए अलग अपने लिए अलग तो मैं नहीं कर सकती। अब ये देखिए माशाल्लाह से दम पर भी मैंने इसे रख दिया था, तो ये पूरी तरीके से माशाल्लाह से रेडी था। इसमें ना चावलों का टेंशन था ना कुछ था, अल्लाह के करम से सब कुछ ठीक ठाक था, सब रेडी हो गया था। तो ये बस है ना अभी थोड़ा अलट पलट कर लूँगी, जिससे कि ये जो चावल है ना, कलर वाले चावल, वो थोड़े बहुत सब जगह मिल जाए, इसलिए पलटना पड़ता है, ऊपर नीचे करना पड़ता है। तो अब ये बस मैं सबसे पहले मैं ना ये Garibon के लिए निकालूंगी। ये है ना मेरी अम्मी का तरीका है। हमारे घर में जब भी कुछ ऐसा खाना बनता था ना, जैसे फ्राइडे है, संडे है, अच्छे खाने बनते थे, तो मेरी अम्मी ना सबसे पहले तीन चार Garibon के लिए ना ऐसे भर के निकाल लेती थी, फिर उसके बाद हमें खाने के लिए देती थी कि अब खाते रहो, कुछ भी करो, खाओ बांटो, कुछ भी करो। तो ये माशाल्लाह से मैंने ना निकाल लिया था। ये तीन से चार Garibon का था, भरा हुआ था, तीन से चार खुराक बोलते हैं ना, वैसा था ये। तो इसको मैंने साइड में रख दिया, ये हम लोग ने नहीं खाया था। तो अब मैंने, मेरी पूरी फैमिली ने, हम लोग ने खाना वगैरह खा लिया था, क्योंकि दोपहर का टाइम हो चुका था, बच्चे भी भूखे थे। तो ये है ना, ये डब्बे आए हुए थे बहुत दिन पहले मेरे, तो वही अभी मैं यूज़ कर रही हूँ, डिस्पोजेबल है ये।
तो इसे टिफ़िन में मैं खाना दूंगी। तो अभी तो फ़िलहाल मैं छः से आठ लोगों को दे रही हूँ खाना, क्योंकि लास्ट टाइम जब मैंने मेरे बेटे को भेजा था ना, वो तीन चार डब्बे है ना बचा कर ले आया था कि मम्मा कोई नहीं ले रहा है और कोई है भी नहीं। तो ये तो जो खाना मैंने अपने हस्बैंड और बेटी के हाथ से पहुँचाया था ना, तो सभी ने ले लिया था और ख़त्म हो गया था। फिर उसके बाद वापस से मैंने शाम को बांटा था। पता नहीं मेरा बेटा ठीक से बोलते हैं ना, बच्चे ठीक से ध्यान से काम नहीं करते <laughs> वो भी हो सकता है। तो फ्रेंड्स अब ये मैंने ना सारे डब्बे भर लिए थे। तो मैं आपको एक तरीका बताती हूँ, जब भी हम कहीं खाना देते हैं ना, ये मेरी ससुराल वालों का तरीका है। एक साफ़ बोटी एकदम क्लीन और एक है ना हड्डी वाली जिस पे गोश्त लगा हुआ होता है ना वो वाली, ऐसा है ना मेरे ससुराल में दिया जाता है। एक बोटी एक हड्डी <laughs> ऐसा है ना तरीका है। और ये तरीका मुझे सही लगता है कि ऐसे ही देना चाहिए। ऐसा किसी का वो नहीं होता है कि गोश्त नहीं था या फिर हमको तो सिर्फ हड्डी मिली है, ऐसा बोलते हैं ना लोग <laughs> होता है अक्सर ऐसा। तो ये है ना सारे टिफ़िन मैंने माशाल्लाह से भर लिए थे, सारा रेडी हो चुका था, हमने भी खाना वगैरह सब खा लिया था। तो बस मेरी बेटी को लगी हुई थी कि मम्मा केक कब काटेंगे, केक कब काटेंगे। वैसा है ना बच्चों को हम लोग कहीं लेके नहीं गए और अच्छे से अब मैं सेलिब्रेट भी नहीं करती। जब से अम्मी अब्बू का इंतकाल हुआ है ना, जब से मैं कुछ भी ऐसे ख़ास सेलिब्रेट नहीं करती। ऐसे ही केक वगैरह ला के काट लेते हैं, घूमने चले जाते हैं और या फिर ये Garibon Me खाना वगैरह बांट लेते हैं, यही सब कर लेती हूँ मैं। अब इतना ख़ास ऐसे दिल नहीं होता है ऐसे कुछ ख़ास सेलिब्रेट करने का, क्योंकि वो रौनक ही नहीं रही अब तो क्या करें, माँ बाप से ही रौनक होती है। तो अब ये ना मैंने सारे डब्बे पैक कर लिए थे, तो अब ये सबको मैं डब्बों को भेज दूँगी मैं। तो मैंने है ना थोड़ी देर बाद जब खाना वगैरह हो गया, केक कट हो गया ना, तो रात को मेरी बेटी है ना अपने अब्बू के साथ जाती है बाहर घूमने के लिए, तो भी मैंने जब भी भेज दिए थे डब्बे भर के। और ये माशाल्लाह से रेडी था बन करके, तो मैंने ये खाना दे दिया। तो अब मैं ये है ना अपने पड़ोस में देने के लिए आई हूँ, क्योंकि देखिए कुछ भी अच्छा बनता है ना तो हाँ मेरे पड़ोसी मुझे याद रखते हैं, मैं वो लोगों को याद रखती हूँ। और ये तो मेरी बेटी का बर्थडे था, तो इसलिए मैंने मेरी पड़ोस में भी भेजा था ये खाना। तो ये है ना पड़ोसी का था खाना, तो ये अब मैंने ढक के उनको दे दिया था। तो अब ये है ना शाम का टाइम हो चुका था, तो थोड़ा मैं है ना साफ़ सुथरा घर करने के लिए आई कि किचन थोड़ा साफ़ हो जाए और बर्तन वगैरह सेट कर लूँ धोने के लिए, रेडी हो जाऊँ मैं। <laughs> तो ये वही समेटने के लिए आई हुई हूँ मैं। तो मेरी बेटी ना बहुत देर से इंतज़ार कर रही थी कि मम्मा केक कब काटेंगे, केक कब काटेंगे। तो ये देखिए माशाल्लाह से मेरी बेटी रेडी है। मेरी बेटी है ना ऐसे रेडी होती है, उसे है ना बिल्कुल शौक़ नहीं है तैयार होने का। मेरे है ना सारे अरमान इसने ख़राब कर दिए। <laughs> मैं ना इतने प्यारे प्यारे कपड़े, इतने प्यारे प्यारे सामान लाती हूँ, मगर मेरी बच्ची बिल्कुल नहीं पहनती, उसे सिर्फ ट्रैक सूट पसंद है और कुछ नहीं। ये भी थोड़ी देर में ना ज़िद कर कर के डांट डांट कर इसको ये सब कपड़े पहनाती हूँ, तैयार करती हूँ, बिल्कुल उसे तैयार होना नहीं पसंद है।
बस उसे ना टी शर्ट दे दो, ट्रैक पैंट दे दो, बस वो उसी में खुश रहती है। तो बस ये मैं ना केक पर ये कैंडल लगा रही हूँ। मेरी बेटी माशाल्लाह से छः साल की हो गई है। हम लोग ऐसे कुछ प्रॉपर केक पे ऐसे नहीं लिखवाते करते हैं, बस ऐसे ही मैंने सारी जितनी सारी कैंडल आई हुई थी ना उन सब पर ही मैंने उन सबको यूज़ कर लिया था कि क्यों वेस्ट करूँ, फेंकती है इससे अच्छा जल जाएंगी तो अच्छा रहेगा। <laughs> तो ये देखिए माशाल्लाह से मेरी बेटी का नाम है उमैरा फ़ातिमा। तो उमैरा फ़ातिमा तो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता, तो हस्बैंड ने सिर्फ़ उमैरा लिखवाए हैं। उमैरा मेरे बेटे ने रखा था अपनी बहन का नाम, और फ़ातिमा जो है वो मेरी अम्मी का नाम था, तो मेरे अब्बू ने नाम रखवाया था, साथ में जुड़ा के रखाया था कि इसको साथ में जोड़ लो उमैरा फ़ातिमा, क्योंकि मैं जब प्रेग्नेंट थी जब मेरी अम्मी का इंतकाल हुआ था, उसके बाद ये मेरी बेटी पैदा हुई थी, तो इसलिए मेरे अब्बू ने कहा कि फ़ातिमा भी साइड साथ में लगा लो, उमैरा फ़ातिमा, और ये बहुत प्यारा लगता है नाम उमैरा फ़ातिमा। तो आप लोग प्लीज़ मेरी बच्ची के लिए, मेरे बच्चे के लिए दुआ करना, अल्लाह हम सब का बच्चों का मुक़द्दर बुलंद करे, हम सब के बच्चों का मुक़द्दर बुलंद करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो फ्रेंड्स ये केक कट हो चुका था, खा लिए थे। ये पता नहीं महीने में कितने केक कटते हैं और पता नहीं लोगों को बर्थडे का केक इतना स्पेशल क्यों लगता है। तो अब ये मैं सबको देने के लिए आई हूँ। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी, मेरी recipe पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा, और अगर चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मैं इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जज़ाकल्लाह।